राम राम भाईयो कैसे हैं आप सब मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ हिंदी डिफेंस चैनल पर जहां पर मैं भारत की डिफेंस पोलिसी के बारे में और डिफेंस पोलिसी को प्रभावित करने वाले जो बाकी के फैक्टर्स हैं उन सभी फैक्टर्स के बारे में आप सभी लोगों से बात करता हूँ, तो चलिए दोस्तों, शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो, अभी कुछ दिनों पहले आपने सुना होगा कि DRDO, जो कि एक मुख्य संगटन है, भारत की forces के लिए हत्यारों का निर्मान करने वाली, वा लगबग हर दिन कोई न कोई मिसाइल तो वे सभी परिक्षन, गने मैतपून थे, सबके अपने-पने मैतू थे, पर अब जो DRDO करने वाला है, ये एक next level का है, अच्छा ये next level का कैसा है दोस्तों, वो भी मापको बता देता हूँ, दरसल एक सब्द होता है, आपने सुना होगा, nuclear triad, इसका मतलब होता है, कि कोई देश, nuclear यानि की परमानू हमलों को तीनों जंगे से करने में सक्समों, वो तीन जंगे कौन-कौन सी है, एक तो जमीन से, कोई भी परमानू, मिसाइल किसी देश पर हमला करे, पहली, दूसरी आस्मान से, आस्मान से कैसे होगा, ये जो आपके लड़ा को भी मान होते हैं, ए अपने दुसमन देश पर, और जो तीसरा और सबसे महत्पून है, ये तो बहुती कम देशों के पास है, दोस्तों, यानि पंडूबी, पानी के अंदर से, परमानू हमला करने की तकनीक, इस तकनीक को विक्षित करने में, इसे मैच्चोर करने में, इसे जुटाने में, सालो साल देश लगे रहते हैं, लेकिन तब भी ये नहीं मिलती है, इसे पाना इतना असान नहीं है, ये बहुती ज़्यादा क्रिटिकल टेकनोलोजी है, तो इस हिसाब से भारत ने इस छेतर में एक बहुती लंबी छलांग लगाई है, वैसे तो भारत के पास पंडूबी से करक्या राइस की पूरी टेकनोलोजी तो भारत ने विक्षित करी ली, अब तो बस यह मननों कि उसका प्रोटोटाइप बना रहा और इसे जल्द ही टेस्ट करने वाला भी है, दोस्तों आपको यकिन नहीं होगा, ये एक नुकलियर मिसाइल होने वाली है, और उसकी जो रे प्रेंज की तो अगनी 5 हमारे पास पहले ही मौजूद है, है मैं मानता हूँ, लेकिन आप उससे पूरा का पूरा चीन नहीं लपेट सकते, क्योंकि पूरा चीन केवल 5000 किलोमेटर नहीं है, उससे आगे भी है भाई, बहुत बड़ा देशा चीन, छेतरफल के मामले में, जो पानी से पंडूब्वी से लौँच होने वाली मिसाइल के 5 है ना, पहली बात तो या इन पंडूब्वियों को पकड़ना असान नहीं होता, या डिटेक्ट करना इनका पता लगाना असान नहीं होता, जब भी कोई मिसाइल लौँच होती है, यानि भारत की जो लेंड है, मुख्या भूमी है, तो वहां से इस मिसाइल की जदम है, पुरा का पुरा चीन जो मेन मेन इसके जैसे ओद्योगी केरिया हुए, या मेन मेन सीटी हुई, जैसे संगाई, बीजिंग, या असननी से लपट जेंगी इस मिसाइल में, यानि फिलाल जो हालात बने भारत और चीन के बीच में, चीन जो यूएन में जाकर डंडोरा पीटता फिरता है कि भारत ने ये किया है, भारत ने वो किया है, जूटी साजिसे भारत के खिलाफ ये जो देश है, जो अपने आपको गनबडा तुर्रम खाउन मानता है, करता रहता है जूटी साजिस, जब मुझे इस खबर का पता चला तो यकीन मानिये दोस्तों मुझे बड़ी खुशी हुई एक भारतवासी होने के नाते और मैंने सोचा कि मैं अपने भाईयों से अपने दोस्तों से ये अच्छी खबर शेयर करूं तो अगर आपको मेरी ये खबर पसंद आई है तो आप कमे ना मिले नई नई वीडियो बनाने की और जब आप इतना करी रहे हैं तो वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा और शेयर भी कर दीजेगा अपने बागी भाईयों के साथ बहुत जल्द इसी तरह की वीडियो लेकर आऊंगा आपके लिए तब तक के लिए आप खुद भी मो करने दीजे खुश रहिए नमस्कार